Parents के लिए सबसे जरूरी है ये जानना कि your first obligation as a parent is not to bring chaos in your kids life. Toxic parents की पहचान। Toxic parents Self-centered होते हैं। Toxic parents कहेंगे तो जरूर कि वो तुमसे बेहद प्यार करते हैं, पर हमेशा उनकी जरूरतें, उनकी अपनी भावनाएं उनके लिए पहली प्रायोरिटी होती है। उन्हें इसकी परवाह नहीं कि इस बात से बच्चों को कितना दुख पहुंचेगा, कितना ज्यादा मेंटल ट्रॉमा होगा। Toxic parents प्यार से तो अपने बच्चों को कंट्रोल कर नहीं पाते, लेकिन एक फ्रेशर माइंड को कंट्रोल करने का टैलेंट उनमें पहले से ही इनबिल्ट होता है। Toxic parents are expert in brain washing. अगर उनके अकॉर्डिंग बच्चों ने कोई काम नहीं किया तो वो अपने बच्चों को रोकेंगे, फिर टोकेंगे और फिर चप्पल से भी ठोकेंगे जब तक वो मान नहीं जाते। अगर तुम पेरेंट्स की कोई भी बात नहीं मानते हो ना, तो उनका ईगो हर्ट होगा। वो पेरेंट्स अपना ईगो सेटिस्फाई करने के लिए और तुम्हारी लाइफ कंट्रोल करने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। आखिर तुम्हारी जिंदगी तो पेरेंट्स की ही then है, उनका पूरा हक बनता है भाई। तुमको अगर हुक्म हो जाए ना कि पहाड़ी से कूद जाओ तो तुम्हें कूदना पड़ेगा। नो इफ्स नो बट्स, ऐसी है उनकी सोच। Toxic parents will even use shame to control their child's life. Shame जो है ना, it is used worldwide as a social control to manipulate actions of the other person. और यहाँ पर toxic parents जो होते हैं ना, वो अपने बच्चों को हर बात में शेम महसूस करवाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर, तुमने हमारी नाक कटा दी, तुम किसी लायक नहीं हो, तेरी वजह से हम सोसाइटी में अपना मुंह नहीं दिखा सकते। सोसाइटी के डर से बच्चे अगली बार उस काम को करने से डरते हैं। ऐसा करके पेरेंट्स अपने बच्चों के actions को तो manipulate कर लेते हैं, लेकिन इस शेम के side effects पूरी जिंदगी तक साथ रह सकते हैं। जिन बच्चों के साथ पेरेंट्स ऐसा करते हैं वो बच्चे हमेशा कंफ्यूज रहते हैं। उनका कॉन्फिडेंस लेवल कभी ग्रो ही नहीं कर पाता। कोई भी डिसीजन वो नहीं ले सकते, क्योंकि उनके अपने पेरेंट्स ने उनका बिलीफ सिस्टम ऐसा बना दिया होता है कि वो बच्चा मान लेता है कि मैं केपेबल ही नहीं हूं। Can you relate such situation in your own life? अगर ऐसा है ना तो जान लो कि इसमें तुम्हारी अपनी कोई गलती नहीं है, क्योंकि तुम्हारे पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी तुमको मेंटली स्ट्रांग बनाना, लेकिन उन्होंने किया क्या, उनको और कोई हुक्म का गुलाम मिला नहीं तो अपना ईगो सेटिस्फाई करने के लिए तुम्हें शेम किया, तुम्हारा ब्रेन वॉश किया, तुमको अपने अकॉर्डिंग मोल्ड किया और तुम्हारी पूरी जिंदगी को अपनी प्राइड सेटिस्फाई करने का साधन बना लिया। फिर वो पूछते हैं कि दस पुत्रा तो किस जोगा, और फिर पुत्र कहंदा कि बापू बस तेरे जोगा। Toxic parents ना बाहर की दुनिया में एक्सपोज होने से रोकेंगे, कुछ भी नया करने जाओ तो रोकेंगे, टोकेंगे और डिस्करेज करेंगे, हमेशा नीचा दिखाएंगे। वो बस चाहते हैं कि तुम हमेशा कुएं का मेंढक बने रहो, वो चाहते हैं कि तुम हमेशा उनके कंट्रोल में रहो। मैं सही हूं, तू गलत है, बस यही सब कहेंगे। And they will always expect a god like treatment from you.
सभी Parents नहीं, बस कुछ toxic parents होते हैं ऐसे। अगर तुम्हारी लाइफ में भी कुछ ऐसा चलता है तो तुम भी ध्यान रखना अपने toxic parents का, तुम भी ध्यान रखना अपने खुद की जिंदगी का। भाई दूसरों को जय से पहले खुद को जय करो। Take it in a positive sense. सेवा करो डटकर, माँ बाप की सेवा करो, लेकिन जोश में होश मत गवाओ। तुम्हारी अपनी जिंदगी है। Protect your thoughts. फूंक फूंक कर कदम रखो, हमेशा संभल कर चलो, हर एक बात में लॉजिक ढूंढो। Always hold your ground and always have a strong will power. इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पसंद आया तो लाइक जरूर करना, जिनको ज़रूरत है उनके साथ शेयर भी करना। इसी टॉपिक पे और वीडियोस चाहिए तो कमेंट्स में बताना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।